नमस्कार, chanakya ias academy के संपादकीय विश्लेषण में आपका स्वागत है। इस वीडियो में हम समाचार पत्रों में प्रकाशित विभिन्न संपादकीय पर विस्तार पूर्वक चर्चा करेंगे जो परीक्षा के दृष्टिकोण से उपयोगी हैं। इस क्रम में इस वीडियो की शुरुआत करते हैं इस प्रश्न के साथ। प्रश्न है कि आधार की भूमिका कोरोना महामारी के विरुद्ध व्यापक टीकाकरण में अहम हो सकती है, कैसे? और यह जो प्रश्न आपसे पूछा गया है इसका जवाब छुपा है आज के संपादकीय में। आज तीन संपादकीय को शामिल किया गया है, जिसमें से पहला संपादकीय जिसका शीर्षक है ए डोविश स्टेंस, और इस संपादकीय को लिया गया है इंडियन एक्सप्रेस से, और इसे हम gs paper थर्ड में इकोनॉमिक एंड सोशल डेवलपमेंट के साथ जोड़ सकते हैं। वहीं दूसरा संपादकीय जिसका शीर्षक है शांति की राह, इसे लिया गया है जनसत्ता से, और इस संपादकीय को हम gs paper सेकंड में इंटरनेशनल रिलेशंस के साथ जोड़कर देख सकते हैं। वहीं तीसरा संपादकीय जिसका शीर्षक है द वैक्सीन प्लान, इसे लिया गया है फाइनेंशियल एक्सप्रेस से, और इसे हम gs paper सेकंड में ही गवर्नेंस या शासन के साथ जोड़कर देख सकते हैं। तीनों संपादकीय पर विस्तार पूर्वक चर्चा करने से पूर्व चलिए एक नजर डालते हैं कि कल जो प्रश्न पूछा गया था उसका सही जवाब क्या है। कल का प्रश्न था कि मौद्रिक नीति समिति से संबंधित निम्न कथनों पर विचार करें। चार स्टेटमेंट दिए गए हैं। इसमें से पहला स्टेटमेंट कि यह छह सदस्यीय होता है, यह सही है। दूसरा स्टेटमेंट कि इसकी बैठक में निर्णय बहुमत के आधार पर लिया जाता है, तो यह दूसरा स्टेटमेंट भी सही है। तीसरा स्टेटमेंट कि बैठक में नीतिगत दर में परिवर्तन संबंधी निर्णय लिए जाते हैं, तो यह स्टेटमेंट भी सही है। चलिए देखते हैं चौथा स्टेटमेंट कि इसकी बैठक वर्ष में दो बार कराने के प्रावधान है, तो यह चौथा स्टेटमेंट गलत है। यहां पर दो बार नहीं बल्कि चार बार कराए जाने के प्रावधान है। तो इसका अर्थ है कि पहला, दूसरा और तीसरा, ये तीन स्टेटमेंट सही हैं, तो सही विकल्प का चुनाव करना है, तो सही जवाब है ऑप्शन ए, मतलब पहला, दूसरा और तीसरा। चलिए अब हम देखते हैं आज का अपना पहला संपादकीय जिसका शीर्षक है ए डोविश स्टेंस, और इसका आधार है मौद्रिक नीति समिति की बैठक। कल के संपादकीय में हमने यह देखा था कि मौद्रिक नीति समिति की बैठक जो पहले 29 सितंबर से 1 अक्टूबर तक होनी थी, उस तिथि को पुनर्निर्धारित किया गया और उसे आगे बढ़ाकर किया गया 6 अक्टूबर से 9 अक्टूबर के बीच में। हमने कल के संपादकीय में इस तिथि के पुनर्निर्धारण का कारण देख लिया था।
अब यहां पर यह कि 6 अक्टूबर से 9 अक्टूबर के बीच में जो मौद्रिक नीति समिति की बैठक हुई, उस बैठक में जो निर्णय लिया गया और जो नीतियां बनाई गई वह आधारित है डोविश मॉनेटरी पॉलिसी पर। तो अब यह कि डोविश मॉनेटरी पॉलिसी क्या है, तो उससे पहले हमें यह जानना जरूरी है कि मौद्रिक नीति स्थिति या मौद्रिक नीति स्टैंस क्या होती है। तो मौद्रिक नीति स्थिति तीन प्रकार की होती है। पहली एकोमोडेटिव या सरल, दूसरा न्यूट्रल या तटस्थ, और तीसरी जो स्थिति होती है वह होती है टाइट या कठोर मौद्रिक नीति स्थिति। अब यह देखते हैं कि एकोमोडेटिव क्या है। तो एकोमोडेटिव या सरल मौद्रिक नीति स्थिति का अर्थ है कि मुद्रा स्फीति जो है उसकी स्थिति नियंत्रित है और नीतिगत दर या रेपो रेट में कटौती की जा सकती है, और उसी से संबंधित जो नीति होती है उसे कहते हैं डोविश मॉनेटरी पॉलिसी। वहीं जो न्यूट्रल या तटस्थ मौद्रिक नीति स्थिति है, इसका क्या अर्थ है? इसका अर्थ है कि मुद्रा स्फीति की स्थिति सामान्य तो है, परंतु सावधान रहने की आवश्यकता है। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब यहां पर यह है कि मुद्रा स्फीति भविष्य में बढ़ सकती है। तो जो नीतिगत दर है, जो रेपो रेट है, उसको ना तो बढ़ाया जाता है ना तो उसको घटाया जाता है, बल्कि उसे अपरिवर्तित रखा जाता है। वहीं टाइट मॉनेटरी पॉलिसी इंस्टेंस मतलब कठोर मौद्रिक नीति स्थिति, इसके अंतर्गत क्या है कि मुद्रा स्फीति वह बढ़ रही है और इसे नियंत्रित करने की आवश्यकता है। तो इसके लिए क्या करना जरूरी है? तो जो नीतिगत दर है या जो रेपो रेट है उसको क्या करना है, उसे बढ़ाने की जरूरत है, मतलब उसे परिवर्तित करने की जरूरत है, उसमें वृद्धि करने की जरूरत है। और यह जो स्थिति होती है उसे क्या कहते हैं? उसे कहते हैं हॉकिश मॉनेटरी पॉलिसी। तो 6 अक्टूबर से 9 अक्टूबर के बीच में मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी के द्वारा जो निर्णय लिए गए, उस निर्णय के बाद जो स्टेटमेंट जारी किया गया है वह स्टेटमेंट डोविश मॉनेटरी पॉलिसी के अर्थ को स्पष्ट करता है। आखिर कैसे? तो देखें कैसे। पहली बात तो यह कि हमें यह पता है कि मुद्रा स्फीति की अगर हम वर्तमान दर की बात करें तो यह 6.5 से 7% के बीच में है। लेकिन मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी का यह मानना है कि यह जो मुद्रा स्फीति की दर है जो 6% से ज्यादा है। अब यहां पर यह कि 6% पर इतना जोर क्यों दिया जा रहा है? यह इसलिए जोर दिया जा रहा है कि मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी का उद्देश्य ही है कि मुद्रा स्फीति की जो दर है उसे 2% से 6% के बीच में बनाए रखा जाए।
तो जो मुद्रा स्फीति की वर्तमान दर 6.5 से 7% के बीच में है, तो मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी का यह मानना है कि यह क्षणिक है, मतलब यह ट्रांजिएंट है। और जो मुद्रा स्फीति अभी 6% से ज्यादा दिख रही है उसका कारण मांग में वृद्धि नहीं है, तो फिर उसका कारण क्या है? उसका कारण है पूर्ति पक्ष में बाधा। तो मतलब यहां पर यह है कि डिमांड और सप्लाई के अगर हम इस समीकरण की बात करें तो यहां पर क्या स्थिति है कि डिमांड ज्यादा नहीं है, मतलब ये जो मुद्रा स्फीति हमें दिख रही है वो डिमांड ज्यादा नहीं रहने के कारण नहीं, बल्कि जो सप्लाई है, जो पूर्ति पक्ष है, उसमें बाधा उत्पन्न हुई है। तो पूर्ति पक्ष में बाधा उत्पन्न होने के कारण क्या हुआ कि डिमांड ज्यादा हो गई है सप्लाई से, इसलिए मुद्रा स्फीति ज्यादा दिख रही है। वहीं आरबीआई की एक आशा है, वो आशा क्या है वो देखें कि चालू वित्तीय वर्ष मतलब 2020-21 की दूसरी छमाही में मुद्रा स्फीति की दर में गिरावट होगी और यह गिरावट जो होगी वह कितनी हो सकती है, मतलब 4.5% से 5.4% के बीच में, मतलब मुद्रा स्फीति की दर में गिरावट जो होगी वह गिरकर कहां तक आ सकती है, 4.5% से 5.4% तक। और अगले वित्तीय वर्ष मतलब 2021-22, यह जो अगला वित्तीय वर्ष है उसके पहली छमाही की अगर हम बात करें तो वहां पर मुद्रा जो स्थिति है वह मुद्रा स्फीति गिरेगी और गिरकर कहां तक पहुंचेगी, 4.3% तक। तो प्राथमिकता किस बात को दी जानी चाहिए? तो मॉनेटरी पॉलिसी स्टेटमेंट के अनुसार वर्तमान में प्राथमिकता कैसे जो ग्रोथ रेट है वह कैसे बढ़े उसको दिए जाने की आवश्यकता है, ताकि जो कोविड है उस कोविड के आर्थिक प्रभाव को कम से कम किया जा सके। और जो यह एकोमोडेटिव स्टैंस लिया गया है, मतलब ये जो डोविश मॉनेटरी पॉलिसी या जो मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी ने स्वीकार की है, तो जो स्टेटमेंट है उस स्टेटमेंट के निर्णय के अनुसार जो एकोमोडेटिव स्टैंस है, तो यह आवश्यक है कि जो चालू वित्तीय वर्ष है 2020-21 उसमें यह जारी रहे, और यह भी हो सकता है कि अगले वित्तीय वर्ष मतलब 2021-22 के लिए भी यह पॉलिसी स्वीकार किया जाए। वहीं आगे मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी के द्वारा जो महत्वपूर्ण निर्णय लिए गए हैं उसमें देखें तो केंद्र और राज्य सरकारों के उधार में कैसे वृद्धि हो, उधार का मतलब यहां पर है कि उनको कैसे ज्यादा से ज्यादा राजस्व की प्राप्ति हो, तो उसके लिए भी आरबीआई ने कुछ उपायों की घोषणा की है। इन उपायों में से देखें क्या-क्या उपाय हैं। एक, ओपन मार्केट ऑपरेशंस। तो हमें यह पता है कि ओपन मार्केट ऑपरेशंस इसके अंतर्गत आरबीआई क्या करती है कि अपने पास मौजूद जो गवर्नमेंट सिक्योरिटीज है उस गवर्नमेंट सिक्योरिटीज को बाजार में डालती है और उसके बदले बाजार से राशि या मुद्रा की प्राप्ति करती है। वहीं दूसरी तरफ कि आरबीआई बाजार में मौजूद गवर्नमेंट सिक्योरिटीज को खरीदती है और उसके बदले बाजार में जो मुद्रा की पूर्ति है उस मुद्रा की पूर्ति में वृद्धि करती है। और यह जो ओपन मार्केट ऑपरेशन है जिसमें कि हमने एक तरफ यह देखा कि आरबीआई बाजार में गवर्नमेंट सिक्योरिटीज को डालती है और उसके बदले में जो मुद्रा की पूर्ति उसको कम करती है, वहीं दूसरी तरफ हमने यह देखा कि आरबीआई बाजार में पड़े हुए गवर्नमेंट सिक्योरिटीज को खरीदती है और मुद्रा पूर्ति को बढ़ाती है। तो यह निर्भर इस बात पर करता है कि मुद्रा स्फीति की क्या स्थिति है। तो आरबीआई ने जो उपाय अपनाया है उसके अंतर्गत ओपन मार्केट ऑपरेशंस के अंतर्गत पहले की तुलना में जो आकार है, जो साइज है, उसमें दोगुनी वृद्धि कर दी है। मतलब यहां पर यह है कि पहले का जो टारगेट था वो था दस हजार करोड़ रुपए का, मतलब दस हजार करोड़ रुपए सरकार को उपलब्ध कराना। अब यहां पर यह कितना हो चुका है, बीस हजार करोड़ रुपए। तो पहले उपाय में हमने क्या देखा, ओपन मार्केट ऑपरेशंस के अंतर्गत आकार में वृद्धि की गई है जिसमें बीस हजार करोड़ रुपए सरकारों को उपलब्ध कराया जाएगा इस ओपन मार्केट ऑपरेशंस के अंतर्गत। वहीं एक उल्लेखनीय बात वह क्या कि पहली बार ओपन मार्केट ऑपरेशंस के अंतर्गत स्टेट गवर्नमेंट बॉन्ड्स या स्टेट डेवलपमेंट लोन्स को भी शामिल किया जाएगा इस चालू वित्त वर्ष में। स्टेट डेवलपमेंट लोन की अगर हम बात करें तो स्टेट डेवलपमेंट लोन भी एक डेटेड सिक्योरिटीज होता है। डेटेड सिक्योरिटीज का मतलब यहां पर क्या हो गया कि यह राज्य सरकारों की एक दीर्घकालिक सरकारी प्रतिभूति होती है। ध्यान दीजिएगा, मैं फिर दोहरा रहा हूं कि यह राज्य सरकारों की एक दीर्घकालिक सरकारी प्रतिभूति होती है जिसके आधार पर राज्य की जो सरकार है वह बाजार से मुद्रा को प्राप्त करती है अपने बजटी आवश्यकता की पूर्ति के लिए। तो सर्वप्रथम ओपन मार्केट ऑपरेशंस के अंतर्गत स्टेट डेवलपमेंट लोन को शामिल किया जाएगा। वहीं हेल्ड टू मैच्योरिटी लिमिट की जो सीमा है वर्तमान में बाईस प्रतिशत की, उसे मार्च दो हज़ार बाईस तक जारी रखा जाएगा। अब ये हेल्ड टू मैच्योरिटी लिमिट मतलब एच एम एल की अगर हम बात करें तो आखिर ये है क्या? हमें यह पता है क्या कि स्टैट्यूटरी लिक्विडिटी रेशियो एस एल आर या वैधानिक तरलता अनुपात, इसके अंतर्गत हम यह जानते हैं कि बैंक अपने पास मौजूद एनडीटीएल का एक निश्चित प्रतिशत या तो सरकारी प्रतिभूति या गोल्ड इनके रूप में अपने पास रखती है। ठीक है, तो अब यह जो देख रहे हैं कि हेल्ड टू मैच्योरिटी लिमिट्स 22%, तो मतलब यहां पर यह है कि एसएलआर के अंतर्गत 22% बैंकों को निवेश करना है कहां पर? सरकारी प्रतिभूतियों में। और हेल्ड टू मैच्योरिटी लिमिट का मतलब यहां पर होता है कि बैंकों को इन सरकारी प्रतिभूतियों को अपने पास तब तक बनाए रखना है जब तक कि उसकी परिपक्वता अवधि समाप्त नहीं होती है। तो इससे क्या होगा? इससे यह होगा कि सरकारी प्रतिभूति में बैंकों के निवेश में वृद्धि होगी। और देखें कि यह जो उपाय अपनाए जा रहे हैं तो इससे चालू वित्त वर्ष में 2020-21 में सार्वजनिक उधार वह कितना हो सकता है? 16% ऑफ जीडीपी। तो अभी तक हमने क्या देखा कि केंद्र और राज्य सरकारों को राशि की प्राप्ति हो, ऋण की प्राप्ति हो, तो उसके लिए आरबीआई ने मौद्रिक नीति समिति की बैठक में कुछ उपाय अपनाए हैं। वहीं निजी क्षेत्रों को भी बाजार से ऋण की प्राप्ति हो, उसके लिए भी आरबीआई ने उपायों की घोषणा की। उसमें से देखिए पहला उपाय क्या है? पहला उपाय यहां पर on tap targeted long term repo operation. अब हमें यह पता है कि रेपो ऑपरेशन के अंतर्गत देखें क्या होता है, तो रेपो ऑपरेशन के अंतर्गत बैंक्स आरबीआई से गवर्नमेंट सिक्योरिटीज के आधार पर या सरकारी प्रतिभूति के आधार पर ऋण प्राप्त करते हैं और जिस दर पर यह ऋण की प्रक्रिया संपादित की जाती है उसे हम कहते हैं रेपो रेट। और रेपो रेट अल्पकालिक अवधि की एक ऋण प्रक्रिया है। वहीं जब लॉन्ग टर्म रेपो ऑपरेशन कह, कहते हैं तो इसका अर्थ यहां पर यह है कि बैंक आरबीआई से रेपो रेट के आधार पर दीर्घ अवधि के लिए ऋण को प्राप्त करती है। तो अब यहां पर जो on tap targeted long term repo operation है उसके अंतर्गत 3 वर्ष की अवधि तक 1 लाख करोड़ रुपए तक रेपो रेट के आधार पर बैंक्स आरबीआई से राशि को प्राप्त करेंगे और जो राशि बैंक आरबीआई से प्राप्त करेंगे वो निवेश करेंगे कहां पर? कॉर्पोरेट बॉन्ड्स में, कमर्शियल पेपर्स में और नॉन कन्वर्टेबल डिबेंचर्स में।
तो इस प्रक्रिया में क्या होगा? इस प्रक्रिया में यह होगा कि जो कॉरपोरेट सेक्टर है या जो निजी क्षेत्र है, उनके हाथ में पहले की तुलना में जो राशि है, जो मुद्रा की पूर्ति है, उसमें वृद्धि होगी। वहीं आरबीआई के अन्य उपायों में से एक उपाय है कि रियल एस्टेट में कैसे वृद्धि हो। साथ ही साथ को ओरिजिनेशन ऑफ पीएसएल का जो फ्रेमवर्क है उसका विस्तार किया जाएगा और उस विस्तार के अंतर्गत सभी एनबीएफसीज को शामिल किया जाएगा, जिसमें हाउसिंग फाइनेंस कंपनीज भी हैं। यह जो को ओरिजिनेशन ऑफ पीएसएल है, इसकी शुरुआत आरबीआई ने 2018 में की थी। अब ये क्या होता है, जरा इस पे गौर कीजिए। मान लें कि ए नामक एक व्यक्ति है, इसे एक लाख रुपए का ऋण चाहिए और अगर को ओरिजिनेशन या को लेंडिंग की फैसिलिटी है तो इसका मतलब यहां पर यह है कि एसबीआई ने क्या किया कि एक एनबीएफसी के साथ को लेंडिंग जो मॉडल है उसका एग्रीमेंट किया। तो अब यह जो ए नामक व्यक्ति है वह जब एक लाख रुपए के ऋण की मांग करेगा तो इसका अर्थ यहां पर यह होगा कि एसबीआई इसे अस्सी हजार रुपए देगी, जबकि एनबीएफसी इसे बीस हजार रुपए देगी। तो जिस co origination of PSL priority sector lending की शुरुआत आरबीआई ने 2018 में की थी, जिसमें कि शेड्यूल्ड कमर्शियल बैंक्स के साथ सेलेक्टेड एनबीएफसीज को शामिल किया गया था, तो अब यहां पर यह है कि अब एनबीएफसीज का विस्तार कर दिया गया। इसका मतलब यहां पर यह है कि अब प्रायोरिटी सेक्टर लेंडिंग के अंतर्गत शेड्यूल्ड कमर्शियल बैंक्स और एनबीएफसी दोनों मिलकर अपनी भूमिका को निभाएंगे। वहीं मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी की इस बार की बैठक में पहली बार, मतलब कोविड 19 संक्रमण का जब प्रसार प्रारंभ हुआ तो उसके बाद से पहली बार अर्थव्यवस्था की स्थिति से संबंधित रिपोर्ट जारी की गई, जिसके अनुसार संपूर्ण वर्ष में, मतलब यह जो चालू वित्त वर्ष है 2020-21, इसके संपूर्ण वर्ष में अर्थव्यवस्था में 9.5% का संकुचन होगा। और संकुचन के संदर्भ में यहां पर यह बात भी कही गई कि चालू वित्त वर्ष की जो दूसरी तिमाही है और तीसरी तिमाही है उसमें संकुचन की दर में कमी होगी, जबकि चौथी या अंतिम तिमाही में अर्थव्यवस्था में वृद्धि के संकेत मिल सकते हैं, मतलब सकारात्मकता दिख सकती है, लेकिन यह सकारात्मकता संतोषजनक नहीं होगी। अब देखिए चिंताएं क्या है। चिंताएं जो निरंतर रूप से जारी है वह क्या? वह यह है कि आर्थिक गतिविधियों में जिस तेजी की बात की जा रही है तो वह तेजी आखिर किस अवधि में प्रारंभ होगी।
दूसरी चिंता कि यह ठीक है कि त्योहार है और इस त्योहार के मौसम में जो गृहस्थ हैं, जो घरों हैं, घर हैं, उनके द्वारा मांग में तेजी की जाएगी, लेकिन त्योहार के बाद क्या जो गृह मांग है उसमें तेजी बरकरार रहेगी? और फिर उसके बाद तीसरा जो महत्वपूर्ण प्रश्न है वह यह है कि कोरोना वायरस से जो फैली हुई यह महामारी है, आखिर इसकी प्रवृत्ति आने वाले समय में कैसी होगी? तो इस प्रकार इस संपादकीय में हमने मौद्रिक नीति समिति की बैठक में जो महत्वपूर्ण निर्णय लिए गए, जो महत्वपूर्ण उपाय अपनाए गए, उस पर हमने विस्तार पूर्वक चर्चा की है। चलिए अब हम बढ़ते हैं अपने अगले संपादकीय की ओर, जिसका शीर्षक है शांति की राह। और इसका आधार क्या है? इसका आधार है अफगानिस्तान में स्थायी शांति पहल। तो मामला यह है कि पिछले महीने यानी कि सितंबर माह में कतर की राजधानी दोहा में अफगानिस्तान के विभिन्न विरोधी गुटों के मध्य वार्ता प्रारंभ हुई। और यह जो वार्ता प्रारंभ हुई है उसका उद्देश्य है अफगानिस्तान में स्थायी रूप से शांति की स्थापना करना। सितंबर माह में कतर में जो इन विभिन्न विरोधी गुटों के बीच में वार्ता प्रारंभ हुई है, उससे एक आशा जगी है। आशा क्या जगी है कि 19 साल के बाद अफगानिस्तान से अमेरिका और नाटो के सैनिकों की वापसी हो सकती है। और हमें यह पता है कि मार्च 2020 में अमेरिका और तालिबान के बीच में एक समझौता हुआ और उस समझौते के अनुसार अगले 14 महीनों में, मतलब मार्च से लेकर अगले 14 महीनों में अफगानिस्तान से अपने सभी सैनिकों को वापस बुला लेगा कौन? अमेरिका। तो यह जो वार्ता प्रारंभ हुई है दोहा में, उससे यह आशा भी जगी है कि अफगानिस्तान में अब एक राजनीतिक स्थिरता देखने को मिलेगी और पुनर्निर्माण का कार्य भी तेजी से आगे बढ़ेगा। लेकिन अफगानिस्तान में राजनीतिक स्थिरता हो, पुनर्निर्माण का कार्य आगे बढ़े, इसके लिए यह भी आवश्यक है कि अंतर्राष्ट्रीय सहयोग वह भी अफगानिस्तान को मिले। और इस अंतर्राष्ट्रीय सहयोग को देने में भारत की भूमिका काफी महत्वपूर्ण है। और इसी महत्वपूर्ण भूमिका को देखते हुए, मतलब भारत की महत्वपूर्ण भूमिका को देखते हुए अफगान शीर्ष शांति वार्ताकार का प्रतिनिधि मंडल भारत के प्रधानमंत्री से मिला।
भारत के प्रधानमंत्री ने अफगानिस्तान में स्थायी शांति पहल जिसकी शुरुआत हुई है उसके प्रति अपनी प्रतिबद्धता को दोहराया है। अब यहां यह महत्वपूर्ण है कि भारत की जो भूमिका है वह कूटनीतिक स्तर पर काफी महत्वपूर्ण है अफगानिस्तान में जो शांति प्रक्रिया चल रही है उसमें सहयोग देने की। और हमें यह भी पता है कि भारत के द्वारा अफगानिस्तान में विकास परियोजनाओं में बड़े मात्रा में भागीदारी की जा रही है। वहां के 31 प्रांतों में, मतलब अफगानिस्तान के 31 प्रांतों के 116 सामुदायिक विकास परियोजनाओं में भारत अपनी भागीदारी दे रहा है। यह परियोजनाएं पानी, कृषि, सिंचाई, नवीकरणीय ऊर्जा, जल विद्युत परियोजना से संबंधित है। अब यह है कि अफगानिस्तान भारत के लिए क्यों आवश्यक है। पहली बात तो यह कि अफगानिस्तान की जो भौगोलिक अवस्थिति है वह भारत की सुरक्षा के दृष्टिकोण से अत्यंत आवश्यक है, क्योंकि अफगानिस्तान की भूमि का इस्तेमाल भारत विरोधी कार्यों के लिए किया जा चुका है। पाकिस्तान समर्थित लश्कर तैयबा और जैसे मोहम्मद जैसे जो आतंकवादी संगठन हैं, उन्होंने अफगानिस्तान की भूमि का उपयोग किया है अपने यहां के आतंकवादियों के प्रशिक्षण देने के लिए। इसीलिए भारत के लिए यह आवश्यक है कि अफगानिस्तान में जो मौजूद विरोधी पक्ष हैं उन विभिन्न पक्षों के बीच में संतुलन को स्थापित करें और जो शांति की प्रक्रिया चल रही है, जो शांति वार्ता चल रही है, उसमें अपनी अहम उपस्थिति को दर्ज कराएं, क्योंकि इस शांति प्रक्रिया में कहीं ऐसा स्थान खाली नहीं रह जाए जिसे आतंकवादी और उनके जो छद्म सहयोगी हैं उसे वो भर दे। यह एक जरूरी पहलू है क्योंकि अफगानिस्तान में शांति और स्थिरता को गति तभी मिल सकेगी जब भारत शांति वार्ता को लेकर अतिरिक्त सावधानी बरतेगा। तो इस प्रकार हमने दूसरे संपादकीय में यह देखा कि अफगानिस्तान के संदर्भ में भारत की क्या नीति होनी चाहिए। अब हम बढ़ते हैं अपने तीसरे संपादकीय की ओर, जिसका शीर्षक है द वैक्सीन प्लान। और इसका आधार क्या है? इसका आधार है आधार एवं टीकाकरण। और यह जो टीकाकरण है वह किससे संबंधित है? यह टीकाकरण संबंधित है कोरोना महामारी के विरुद्ध टीकाकरण से। देखिए, सरकार योजना को तैयार कर रही है और इस योजना के अनुसार जल्द से जल्द सरकार यह चाहती है कि जो स्वास्थ्य कर्मी है और वैसे अन्य व्यक्ति या संगठन जो प्रत्यक्ष रूप से कोरोना के विरुद्ध लड़ रहे हैं उनका टीकाकरण किया जाए।
और स्वास्थ्य मंत्रालय ने यह संकेत भी दिया है कि जून तक 400 से 500 मिलियन खुराक की उपलब्धता होगी अगर स्वास्थ्य कर्मियों एवं अन्य का टीकाकरण किया जाता है। अब यह कि टीकाकरण से संबंधित भारत के संदर्भ में दो पहलू हैं। वो क्या है? पहला तो यह कि अगर हम टीकाकरण कार्यक्रम को देखें तो भारत में टीकाकरण कार्यक्रम सफल रहा है, लेकिन व्यापक टीकाकरण या मास वैक्सीनेशन के संदर्भ में देखें तो भारत की सफलता काफी सीमित रही है। यही कारण है कि नंदन नीलकनी ने एक सुझाव दिया, सुझाव यह दिया कि कोविड नाइनटीन टीका जब विकसित हो जाएगा और जब मास लेवल पे वैक्सीनेशन किया जाएगा देश में, तो इस व्यापक टीकाकरण को सफल बनाने के लिए आधार का उपयोग किया जाए। अब हमें यह पता है कि आधार में जो व्यक्ति अपना पंजीकरण कराते हैं तो इसके लिए वह निजी फर्म की मदद लेते हैं। तो मतलब ये जो टीकाकरण का कार्यक्रम चलाया जाएगा मास लेवल पर कोविड नाइनटीन टीका के विकसित होने के बाद, तो इसके लिए पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप की आवश्यकता पड़ेगी और इसमें डेढ़ लाख से दो लाख निजी व्यक्तियों की मदद लिए जाने की संभावना है, उनकी आवश्यकता पड़ेगी। और अगर टीकों की संख्या की अगर हम बात करें तो 260 मिलियन की संभावना है टीकों की। और वो इसलिए क्योंकि यह भी हो सकता है कि एक बार वैक्सीनेशन के बाद दोबारा, मतलब या तो छह महीने में या नहीं तो एक महीने में दोबारा वैक्सीनेशन की जरूरत पड़े, क्योंकि हो सकता है कि जो वैक्सीनेशन पहली बार किया गया हो तो उसमें उतनी प्रतिरक्षण जो प्रणाली है उसका विकास नहीं हो पाया हो कोरोना महामारी के विरुद्ध। और हमें यह पता है कि अभी जो टीका का निर्माण हो रहा है वह इमरजेंसी में हो रहा है, आपात स्थिति में हो रहा है, क्योंकि किसी भी वायरस के विरुद्ध जो टीका निर्माण किया जाता है, जिस टीके का विकास किया जाता है, उसके लिए एक लंबी अवधि का ट्रायल होता है। लेकिन अभी क्या हो रहा है कि जो टीका का विकास किया जा रहा है तो वह एक इमरजेंसी लेवल पर किया जा रहा है। तो इसकी भी संभावना है कि जिस उद्देश्य के लिए टीका का निर्माण किया जा रहा है उस उद्देश्य में वह सफल ना हो। तो इस स्थिति में यह जानना अत्यंत आवश्यक है कि किसका टीकाकरण हुआ है, टीकाकरण कितना सफल हुआ है, किसके पुनः टीकाकरण किए जाने की आवश्यकता है। और यहां पर यह है कि नंदन नीलकनी ने जो उपाय बताए हैं कि एक प्लेटफॉर्म का विकास किया जाए और जिसमें आधार की मदद से यह पता लगाया जाए कि कितने व्यक्तियों का टीकाकरण हुआ है, तो इसमें कितना व्यय हो सकता है, तो उनके अनुसार 100 करोड़ या उससे ज्यादा का व्यय हो सकता है। वहीं ओवरऑल अगर हम टीके की बात करें तो उस पर कितना खर्च हो सकता है, अस्सी हजार करोड़ रुपए, और यह व्यय बढ़ सकता है भंडारण में और ट्रांसपोर्टेशन में। तो अब देखिए चुनौती क्या है। कोविड नाइनटीन महामारी को समाप्त करना यह तो चुनौती है ही, लेकिन कोविड नाइनटीन महामारी को समाप्त करने के लिए सार्वभौमिक टीकाकरण हो यह भी अपने आप में एक चुनौती है। और यह भी चुनौती है कि टीका का वितरण आखिर सर्वप्रथम कहां किया जाए।
वो क्यों? वो इसलिए कि इसका सर्वप्रथम वितरण क्या मुंबई में किया जाए जहां पर कि मौत सबसे ज्यादा हुई है, या बेंगलुरु में किया जाए जहां पर कि सक्रिय मामले सबसे ज्यादा है, या बिहार में किया जाए जहां पर कि पर्याप्त मात्रा में स्वास्थ्य अवसंरचना मौजूद नहीं है। तो इन परिस्थितियों को देखते हुए यह आवश्यक है कि टीकाकरण से संबंधित आंकड़ों का भंडारण हो, उनका विश्लेषण हो और इसके लिए आधार आधारित तकनीक को अपनाया जाए। तो इस प्रकार संपादकीय के अंतर्गत हमने कुल मिलाकर तीन संपादकीय पर विस्तार पूर्वक चर्चा की और ये तीनों संपादकीय हैं वो अलग-अलग क्षेत्रों से संबंधित हैं। अब एक नजर आज के प्रश्न पर। प्रश्न है कि उच्च मुद्रा स्फीति को नियंत्रित करने के संदर्भ में निम्न पर विचार करें। पहला रेपो दर, दूसरा री रेपो दर, तीसरा सीआरआर और चौथा एसएलआर। तो उपर्युक्त में से किसे कम करने की आवश्यकता है? Option A 1 2 3, option B 2 3 4, option C 1 3 4 और ऑप्शन डी किसी को नहीं। इस प्रश्न के साथ ही इस वीडियो को यहीं विराम देते हैं। फिर मिलेंगे नई जानकारी के साथ। नमस्कार।
Don't forget to like, share and subscribe to our channel and press the bell icon to never miss an update.